प्रीवियस सेशन में हम लोगों ने डिस्कशन किया था रिलेटेड टू टेक्स्ट व्यू कि टेक्स्ट व्यू की फंक्शनैलिटी को हम लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और टेक्स्ट व्यू के कोड को करने के लिए मैंने आपको ये भी बताया था कि we will start with the linear layout और लीनियर लेआउट में हमारे पास प्रॉपर्टीज होती है। ओरिएंटेशन, आप ओरिएंटेशन के थ्रू अपने जो वेब, आप जो भी अपनी एप्लीकेशन को डेवलप कर रहे हो उसके जो कंटेंट आप यहाँ पे राइट करते हो उसको आप वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल के कॉन्सेप्ट में आप कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट प्रोसेस इसके अंदर ये आता है कि फॉर एग्जांपल मान लीजिए मैं आपको एक लेआउट बना के दे रहा हूँ। ठीक है, जैसे आप लोग कंपनी में काम करने के लिए जाते हो तो वहाँ पे आपको एक स्ट्रक्चर मिलता है कि अकॉर्डिंग टू दिस स्ट्रक्चर आपको ये लेआउट डिजाइन करना है। तो लेआउट में करना क्या है कि फॉर एग्जांपल ये हमारे पास ऊपर का जो पार्ट है हेडर पार्ट, इसमें हमारे पास यहाँ पे लिख के आना चाहिए लॉगिन। ठीक है, इसमें यहाँ पे लिख के आना चाहिए लॉगिन, और फिर आपके पास ये एक बॉक्स आएगा, इसमें आपके पास लिख के आना चाहिए यूजर नेम, ठीक, या फिर आप ईमेल आईडी भी मान सकते हो अभी, इसमें आपके पास आना चाहिए ईमेल आईडी, देन पासवर्ड हमारे पास आना चाहिए, so we can put the password here, and then this is a box, तो this is a button, the save button. Okay, so look like this one कि हमको ये कोई ऐसा स्ट्रक्चर डिजाइन करना है तो हम कैसे करेंगे। तो स्ट्रक्चर को डिजाइन करने के लिए अब आपको हो सकता है जब हम लोग कंपनी में काम करते हैं तो हम लोग को एक स्ट्रक्चर बना के दे दिया जाता है। ठीक है, तो मान लीजिए Login Page का कोई स्ट्रक्चर है मोबाइल के लिए, तो कुछ ऐसा मान लेते हैं कि हमारे पास कुछ इस तरीके का डिज़ाइन है, ठीक है, या इस तरीके का कुछ डिज़ाइन है। ठीक, so how can we design this type of pages here, ये पेज बनेगा कैसे? तो ऐसे पेज को बनाने के लिए पहले इसका स्ट्रक्चर देखो, यहाँ लॉगिन लिखा हुआ है, यहाँ पे आपके पास एक बॉक्स बन के आ रहा है, ठीक है, ये पासवर्ड बन के आ रहा है, ये हमारे पास एक लॉगिन का बटन बन के आ रहा है। So how can we design this type of pages here. और ये भी देखो, ये भी कुछ इसी तरीके का है हमारे पास, ठीक है, look like this one, login आ रहा है, यूजर नेम आ रहा है, पासवर्ड आ रहा है, यहाँ फॉरगेट पासवर्ड आ रहा है, ये लॉगिन आ रहा है। तो ये बनाओगे कैसे आप? तो इसको बनाने के लिए पूरी स्ट्रेटजी आपको बनानी पड़ेगी कि हमको क्या वर्टिकल रखना है, क्या हॉरिजॉन्टल रखना है। सो अकॉर्डिंग टू स्टेप्स आप देखो कि हमें सारा काम वर्टिकल में करना है। लॉगिन भी आ रहा है, लॉगिन के जस्ट नीचे यूजर नेम पासवर्ड आ रहा है, देन फिर बटन आ रहा है, और उसके बाद कुछ साइन अप करके एक और लिंक आ रहा है जिसमें हम काम कर सकते हैं। तो ये जो स्ट्रक्चर आपको बनाना है, इसको बनाने के लिए आपको किस चीज की रिक्वायरमेंट है, यहाँ पर आपको यहाँ पे एक नया लेआउट डिजाइन करने की रिक्वायरमेंट है। तो मैंने क्या किया, अपने पेज पर आया, क्लोज ऑल टैब कर देता हूँ। ये एसआरसी में जाके, अब इसके अंदर एसआरसी तो होता नहीं, जावा में काम करते हो तो वहाँ पे एसआरसी होता है। यहाँ पे हमारे पास क्या होता है, जावा होता है, जावा के अंदर पैकेज होता है। पैकेज पे राइट क्लिक करके न्यू पर आकर और हम यहाँ पे एक एक्टिविटी को क्रिएट कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पे एक्टिविटी आ रहा है, कौन सी एक्टिविटी हमारे पास आ रही है, एम्प्टी व्यू एक्टिविटी। तो एम्प्टी व्यू एक्टिविटी पे क्लिक किया और इसको मैंने कर दिया लॉग इन, ठीक है, ये लॉग इन हो जाएगा। लेआउट का जो नाम होगा वो एक्टिविटी अंडरस्कोर लॉग इन हो जाएगा। पैकेज का नाम कौन सा है, कॉम डॉट एंड्रॉयड, ठीक है, इसी पैकेज में हम लोग काम कर रहे हैं। तो अगर आपको कोई पैकेज चेंज करना हो, आपके पास मल्टीपल पैकेजेस हो, तो आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हो। देन फिनिश बटन पे आप यहाँ पे क्लिक कर दो। अभी ये ग्रेडल बिल्ड हो रहा है, तो जब तक ये ग्रेडल बिल्ड होता है तब तक हम लोग यहाँ पे कुछ नहीं कर सकते, हम लोग को वेट करना होता है। तो जैसे ही ग्रेडल आपका बिल्ड हो जाएगा प्रॉपर तरीके से, then we can start the code. How can we design the complete page here? So you can open this complete structure, ठीक है। ध्यान रखना कि जब आप पेज को ओपन करोगे ना तो हो सकता है आपको ये टैब्स दिखें। So we have a three tabs here. First tab पर आपको कोड का जो स्ट्रक्चर है वो दिखाई देगा, सेकंड वाले पर कोड भी दिखाई देगा, प्लस साथ में जो आपके पास लेआउट है उसका स्ट्रक्चर भी आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है ना, ये आ रहा है। और लास्ट वाला जो स्ट्रक्चर है उसमें सिर्फ आपको डिजाइन दिखाई देगा। तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले कोड लिख लेता हूँ और फिर मैं कंप्लीट उसका स्ट्रक्चर देखता हूँ कि सही बना है या नहीं बना है। तो सबसे पहला स्ट्रक्चर ही मैं ये क्रिएट करता हूँ कि जो हमारे पास पेज दिया गया है, just like we have a this page, मुझे इस तरीके के एक पेज को डिजाइन करना है। तो डिजाइन करने के लिए सबसे पहले लॉगिन लिख के आ रहा है, तो मुझको क्या करना पड़ेगा, अपने कांस्टेंट लेआउट को कन्वर्ट करके लीनियर लेआउट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। यानी कि कांस्टेंट लेआउट से मैं किस पे काम करने के लिए आ गया, लीनियर लेआउट पे आ गया। अब लीनियर लेआउट के अंदर जो ओरिएंटेशन मुझे सेट करना है वो वर्टिकल होना चाहिए। So I am using a orientation here, orientation vertical, ठीक है, ओरिएंटेशन वर्टिकल आ गया। अब जो ओरिएंटेशन वर्टिकल आया इसका मतलब क्या है कि एक के नीचे आप एक डेटा लिख सकते हो, ठीक है भाई, लिख देंगे। देन फिर आपको यहाँ पे एक टेक्स्ट व्यू डालना है, तो आपने एक टेक्स्ट व्यू डाल दिया। टेक्स्ट व्यू डाला तो आप अपने अकॉर्डिंग टू पेज देखो कि ये कह रहा है कि ये सेंटर में होना चाहिए और पूरी विड्थ इसकी लेनी चाहिए। तो हम लोग भी क्या करेंगे, अकॉर्डिंग टू स्ट्रक्चर अगर काम करेंगे तो इसको मैच पेरेंट ले लेंगे, इसको हम लोग यहाँ पर रैप कंटेंट ले लेंगे, ठीक है, मैच पेरेंट और रैप कंटेंट आ गया। देन उसके बाद हम लोग यहाँ पर अपने टेक्स्ट को लिखेंगे। जो टेक्स्ट अभी तक हम लोग यहाँ पे डायरेक्ट लिख देते हैं, जस्ट लाइक मैंने लिख दिया लॉगिन, अब क्लाइंट ने मान लो कोई आपको एक स्ट्रक्चर दिया बनाने के लिए और उस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग जब आप काम करोगे तो उसमें लॉगिन एक से ज्यादा बार आपको यूज करना है। तो आप क्या करोगे, बार बार उसके जो लॉगिन वाला कीवर्ड है बार बार उसको कॉपी करोगे, पेस्ट करोगे, लिखोगे। ऐसा नहीं करना है। इससे बेहतर तरीका क्या है कि हम कहीं पर एक जगह लॉगिन कीवर्ड को फिक्स कर दें और जब एक्सेस करना है तो हम उसको एक्सेस कर लें। जैसे प्रीवियस कल की क्लास में मैंने आपको बताया था कि कलर को कैसे हम लोग एक जगह रख के आ, पूरी एप्लीकेशन में यूज कर सकते हैं। इसी तरीके से पर्टिकुलर कोई टेक्स्ट भी अगर आपको यहाँ पे रखना है तो आप उसको भी यहाँ पे रखे रख लो, ठीक है। और चेंज करने का जो ऑप्शन आएगा वो हम लोग यहाँ से चेंज कर सकते हैं, लेकिन बार बार अगर चेंज करने का ऑप्शन आ रहा है और मल्टीपल जगह पर आपने उस लॉगिन के कीवर्ड को या किसी भी कीवर्ड को यूज किया है तो फिर आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा। तो कोड का कस्टमाइजेशन भी आपको साथ साथ सीखना है। तो मैं क्या करूंगा, मैं रिसोर्स में जाऊंगा, वैल्यूज में जाऊंगा, strings dot XML की फाइल को ओपन करूंगा। स्ट्रिंग डॉट XML की फाइल ये कहती है कि जो भी आपको स्पेसिफिक कीवर्ड्स लिखने हैं वो आप यहाँ पे डिफाइन कर दो। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने लिखा स्ट्रिंग और नेम डाल दिया इसका लॉगिन, और यहाँ पे मैंने इसको कर दिया क्लोज, और इसके बीच में मैंने क्या किया, लॉगिन लिख दिया, ठीक है, ये मैंने कर दिया। अब ये जो कीवर्ड मैंने यहाँ पे प्रॉपर तरीके से स्पेसिफाई कर दिया है, तो स्ट्रिंग के इस नेम को मैं एक्सेस करूंगा लॉगिन, और बाय डिफॉल्ट मुझको उसके कंटेंट क्या मिल जाएगा, ये लॉगिन कंटेंट मिल जाएगा। तो मैं लॉगिन वाले पेज पे जाऊंगा, टेक्स्ट के अंदर एट द रेट स्ट्रिंग लिखूंगा और नीचे देखूंगा कि क्या मेरे पास यहाँ पे लॉगिन नेम आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर मेरे पास लॉगिन नेम आ रहा है तो मैं उसको पिक कर लूंगा। पिक कर लिया। अब मैं यहाँ पे देखूंगा तो मुझे यहाँ पे लॉगिन दिखाई देगा, लेकिन बहुत छोटा सा है, स्मॉल भी है, सेंटर में भी नहीं है। तो क्या करना पड़ेगा कि मुझको अपने इस टेक्स्ट व्यू के ऊपर ही काम करना है। तो टेक्स्ट को सेंटर पे लाने के लिए मैं क्या यूज करूंगा, ग्रेविटी। तो यहाँ पे मैंने इसमें ग्रेविटी कीवर्ड को यूज किया और इसको सेंटर पे ले आया। तो अब आप देखोगे तो ये सेंटर पे आपको विजुअलाइज हो रहा है। सेंटर में आने के बाद अभी इसका टेक्स्ट का साइज बहुत छोटा है, आप यहाँ पे टेक्स्ट का साइज डिफाइन कर सकते हो। तो टेक्स्ट का साइज हम लोग यहाँ पे डिफाइन कर लेंगे, लाइक मैंने कर दिया ट्वेंटी एस पी, तो ये मेरा लॉगिन का जो स्पेसिफिक साइज है वो भी डिफाइन कर लिया। अगर टेक्स्ट का कलर आपको चेंज करना है तो टेक्स्ट कलर भी मैंने यहाँ पे एट द रेट कलर को यूज करते हुए ब्लैक कलर मुझे चाहिए तो मैंने ब्लैक कलर यहाँ से पिक कर लिया। अगर मुझे मार्जिन और पैडिंग चाहिए तो वो भी मैं यहाँ पे पिक कर सकता हूँ, चूज कर सकता हूँ। तो मैंने कर दिया margin ten D P as well as padding also I am using here.
पैडिंग ये भी मैंने टेन डीपी ले लिया। ठीक है, इतना करने के बाद आप जब अपने प्ले स्टोर पे सॉरी अपने स्क्रीन को देखोगे तो यहाँ पे आपको लॉगिन लिखा हुआ प्रॉपरली दिख जाएगा। ठीक है, बहुत सिंपल सा है। तो जैसा इसने बोला था स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग, वो देखो ये थोड़ा बोल्ड दिख रहा है। बोल्ड हम कैसे कर सकते हैं? तो बोल्ड करने के लिए हमारे पास यहाँ पे होता है टाइप फेस को देख सकते हैं, इनपुट टाइप को देख सकते हैं। पहले टाइप फेस को देख लेते हैं। तो देखो नॉर्मल आ रहा है, ठीक है, नॉर्मल अगर आप करोगे तो नॉर्मल दिखेगा। अगर इसकी साइज को थोड़ा सा आपको चेंज करना है या इसमें इफेक्ट टाइप का दिखना है तो देखो थोड़ा सा आपको चेंज दिख रहा होगा। जैसे वर्ड के अंदर हमारे पास प्रॉपर्टी होती है कि हम एरियल यूज कर सकते हैं, या हम टाइम्स न्यू रोमन को यूज कर सकते हैं, या हम उसमें किसी अदर प्रॉपर्टी को टेक्स्ट साइज को लिखने के लिए उसमें फॉन्ट साइज फॉन्ट स्टाइल के साथ प्ले कर सकते हैं। ऐसे ही इसने यहाँ पे दिया हुआ है कि फॉन्ट स्टाइल को अगर यहाँ पे प्ले करना है तो टाइप फेस का आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो जैसे जैसे आप इस पे काम करते जाएंगे वो काम भी आपको यहाँ से क्लियर हो जाएगा। तो टाइप फेस का भी हम लोग यहाँ पे यूज कर सकते हैं। प्लस अब बोल्ड करने की प्रॉपर्टी क्या है इसको भी देखते हैं कि क्या हमारे पास कुछ ऐसा स्टेप्स है जिसमें हम टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं। तो जनरली केस में क्या होता है, टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए हम क्या यूज कर सकते हैं, टेक्स्ट स्टाइल। अब टेक्स्ट स्टाइल को देखोगे तो तीन स्टेप्स आपके पास आए हैं, बोल्ड, इटैलिक और नॉर्मल। अगर आप बोल्ड कर दोगे तो यहाँ पे आपको देखो थोड़ा सा ये बोल्ड दिखने लगेगा। अगर आप इसमें इटैलिक कर दोगे तो यहाँ पर आपको ये फिर इटैलिक दिखने लगेगा, लुक लाइक दिस वन। अगर आप इसको इटैलिक ना करके बोल्ड ना करके नॉर्मल रखना चाहते हो तो ये पूरा आपको टेक्स्ट नॉर्मल दिखाई देगा विदाउट बोल्ड। ठीक है, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है अकॉर्डिंग टू प्रोसेस कि आप इसको कैसे रखना चाहते हैं। अभी हमको बोल्ड रखना है तो हमने यहाँ पर इसको बोल्ड रख दिया। सिंपल है, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। इतने स्ट्रक्चर में कोई ऐसा पॉइंट जो नहीं क्लियर हो प्लीज अभी तक पूछ लो। ठीक है, तो जैसे जैसे स्टेप बाय स्टेप करोगे आपको हर एक चीज क्लियर होती जाएगी। Any doubt till now? Rinku ji कोई डाउट? आप आराम से इंस्टॉल कर लेना, वरना फिर कंसंट्रेशन नहीं हो पाएगा। ठीक है, पहले आप देख लो, समझ लो, फिर आपको दो दिन का टाइम मिल रहा है, आप आराम से काम करना है इसमें। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
ठीक है, तो क्या-क्या चीजें हम लोगों ने यूज करी, विड्थ यूज किया, हाइट यूज किया, टेक्स्ट को यूज किया, ग्रेविटी को यूज किया, और टेक्स्ट साइज को यूज किया, टेक्स्ट कलर को यूज किया, मार्जिन पैडिंग को यूज किया, टाइप फेस को यूज किया, स्टाइल को यूज किया। These are the basic attributes, this is called the attributes. तो ये हम लोगों ने एट्रीब्यूट्स अपने कोड में यूज कर लिए। नेक्स्ट स्टेप क्या आता है, अब ये कह रहा है कि जस्ट आप अकॉर्डिंग टू स्ट्रक्चर अगर आप देखते हो तो आपके पास यहाँ पर देखो ये एक कंटेंट लिखा हुआ आ रहा है जिसमें लिखा हुआ है यूजर नेम, फिर उसके बाद पासवर्ड, है ना। तो अगर ये भी आपको यहाँ पे लिखना है तो आप वो भी कर सकते हो। तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पे होता है एडिट टेक्स्ट। एडिट टेक्स्ट का पर्पस क्या है, ताकि हम यहाँ पे वैल्यूज इनपुट करा सकें। तो यहाँ पे आप एडिट टेक्स्ट को भी यूज कर सकते हैं। मैच पेरेंट ले लीजिए, रैप कंटेंट ले लीजिए, ठीक है। और जैसे हम लोगों ने ऊपर प्रॉपर्टीज यूज करी थी, इन्हीं प्रॉपर्टीज को आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो क्या-क्या प्रॉपर्टी हमारे लिए जरूरत है इसके अंदर, जैसे मान लीजिए मुझको लगता है कि ये इतनी प्रॉपर्टीज हमारे लिए यूजफुल है, तो ये प्रॉपर्टीज कॉपी करी, नीचे पेस्ट करी और इसको यहाँ पर क्लोज कर दिया। अब अगर आप यहाँ पर देखोगे तो let me check what is the output here. हम्म, ठीक है, यहाँ पे देखो लाइन बन के आ रही है अभी आपके पास, लेकिन लाइन के ऊपर लिखा गया कोई भी कीवर्ड नहीं आ रहा है। वो कैसे आएगा? तो जब हम टेक्स्ट व्यू में काम करते हैं और हमको डेटा दिखाना होता है, टेक्स्ट दिखाना होता है, तो हम टेक्स्ट को रिप्रेजेंट करते हैं। इसी तरीके से जब एडिट टेक्स्ट में हम काम करते हैं तो हम यहाँ पे टेक्स्ट नहीं लिखते हैं, यहाँ पे हमारे पास प्लेस होल्डर होता है। यानी कि अगर आप एच टी एम एल में काम कर रहे हो तो वहां पे प्लेस होल्डर कीवर्ड को यूज करते हैं, और यहाँ पे हम लोग हिंट कीवर्ड को यूज करते हैं। तो हिंट को आपने यूज किया। अब हिंट के अंदर देखो ये क्या कह रहा है कि आपको यूजर नेम लिखना है। अब ये यूजर नेम का आप कहाँ मेंशन कर सकते हो, यूजर नेम को आप स्ट्रिंग में मेंशन कर सकते हो। तो आप यहाँ पे ले सकते हो स्ट्रिंग यूजर नेम, और यहाँ पर भी आप क्या कर सकते हो, यूजर नेम इस तरीके से लिख सकते हो। अब यही यूजर नेम आपको कहाँ पे, अ, एक्सेस करना है, जिस पेज में है, हिंट में जाके एट द रेट करके आपको यहाँ पे क्या लेना है, यूजर नेम लेना है। तो स्ट्रिंग को आप जैसे ही यहाँ पे लिखेंगे ऑटोमेटिक देखिए उसमें कहीं ना कहीं यूजर नेम आपको मिल जाएगा। तो जो चीज आप वहां पे डिफाइन करेंगे उस चीज को आप यहाँ पर इंप्लीमेंट कर सकते हैं। देखिए यूजर नेम लिख के आ रहा है आपके पास, ठीक है। अब आप कह रहे हो कि मुझे यूजर नेम तो चाहिए लेकिन मुझे बोल्ड में नहीं चाहिए, मुझे बोल्ड नहीं अच्छा लग रहा। ठीक है भाई, नहीं अच्छा लग रहा तो बोल्ड हटा के इसको नॉर्मल कर सकते हो, तो ये नॉर्मल आ जाएगा। आप इसको देखोगे तो ये नॉर्मल दिखाई देगा आपको।
गॉट इट, सिंपल है। तो जैसा भी आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर क्रिएट करना है आप उसके स्ट्रक्चर को देख दाख के काम आराम से कर सकते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप इसमें क्या है, इसने कहा कि पासवर्ड भी हमको चाहिए, तो हमने कहा ठीक है भाई, इसके पासवर्ड को यहाँ से उठाया, कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दिया, पेस्ट किया। अब हमको पासवर्ड चाहिए तो फिर से हमें स्ट्रिंग में जाना पड़ेगा। यहाँ पे हमको यूजर नेम के साथ साथ पासवर्ड चाहिए, तो इतने कोड को आपने अगेन कॉपी किया, नीचे पेस्ट किया, जहाँ पे यूजर नेम आ रहा है वहां पे पासवर्ड कर दिया, ठीक है। और इसको भी आप किस में कन्वर्ट कर दोगे, पासवर्ड में, ठीक, ये हो गया। ये डेटा हमको वहां पे दिखाई देता है और ये हमारे पास होता है उस नाम से फेच करने के लिए, ठीक है। तो ये टैग नेम हो गया आपके पास, ये उसकी एट्रीब्यूट हो गया और ये उसकी वैल्यू हो गई। तो हम लोग वहां पे जब लिखते हैं लॉगिन के अंदर तो हम लोग वैल्यू को लिखते हैं। तो जब आप यहाँ पे लिखेंगे तो स्ट्रिंग में जो वैल्यू आपने डाली हुई है, जैसे पासवर्ड डाला हुआ है तो आप पासवर्ड लिखोगे। अगर मैंने यहाँ पर स्ट्रिंग में यहाँ पासवर्ड लिखा है और यहाँ मान लीजिए P A double S pass लिखा है, तो हम लोग क्या वहां पे यूज करेंगे, पास को यूज करेंगे, ना कि पूरे पासवर्ड को, क्योंकि वहां पे नाम चेंज कर दिया था मैंने, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा कि हम लोग यहाँ पर ये जो कंटेंट लिखा हुआ है ये डिस्प्ले करेगा और ये जो डबल कोड में कंटेंट आ रहा है ये उसका एट्रीब्यूट वैल्यू हो जाएगी जिसके बिहाफ पे वो उसको पिक करता है, कनेक्टिविटी बनाता है, ठीक है। अब आप इस पूरे पेज को देखेंगे तो आपका ये पूछ कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा, ठीक है, सिंपल है। अब अगर आपको इसमें लॉगिन का बटन भी ऐड करना है so you can use a button also. आप बटन पे क्लिक करेंगे, बटन पे क्लिक करने के बाद मैच पेरेंट करेंगे, इसको रैप कंटेंट करेंगे। रैप कंटेंट करने के बाद यहाँ पर आपको जैसे ये कुछ प्रॉपर्टीज लेनी है, टेक्स्ट साइज वगैरह, मान लीजिए मैंने कुछ प्रॉपर्टी ले ली, इसमें से ये मैंने पिक कर लिया। टेक्स्ट का साइज मेरे पास ठीक है, टेक्स्ट का कलर मैं वाइट कर दे रहा हूँ तो ये वाइट हो जाएगा आपके पास। मार्जिन पैडिंग सेम रहेगी और ये भी मैंने सेम ही रखा हुआ है टाइप फेस इसका। हिंट की रिक्वायरमेंट है नहीं, तो हिंट की जगह अब हमको क्या चाहिए, टेक्स्ट चाहिए, तो इसको मैं कन्वर्ट कर देता हूँ टेक्स्ट के अंदर। अब टेक्स्ट क्या लिखा हुआ आना चाहिए, जैसे सेव बटन है या सबमिट बटन है या लॉगिन बटन है, ऐसा कुछ लिखा हुआ आना चाहिए, तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। जैसे मैंने कर दिया सेव, तो यहाँ पे मैंने कर दिया S A V E save, तो वहां पे भी मैं क्या चेक करूंगा, S A V E save कर दूंगा और इसको मैं इस तरीके से क्लोज कर दूंगा, ठीक है। अब चलिए चल के देखते हैं, let me check. So this is a my complete output, got it, simple है। तो स्ट्रक्चर बाय स्ट्रक्चर जैसे जैसे हम लोग काम करते जाएंगे उसी के अकॉर्डिंग आपको ये पूरा स्ट्रक्चर डिजाइन करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपने क्या क्या यूज किया, ये टेक्स्ट व्यू है, ये एडिट टेक्स्ट व्यू है और ये बटन है।
क्लियर। अब थोड़ा सा और इसमें इंप्लीमेंट करके देखते हैं। जस्ट लाइक अब आप स्ट्रक्चर देखोगे तो ये देखो बैकग्राउंड पे आपको क्या दिखा रहा है, शेड्स दिखा रहा है। ये कुछ शेड देख रहे हो आप, ये ब्लू कलर का है, ये थोड़ा सा अलग कलर है। तो ये दोनों शेड आप कैसे लेकर के आओगे? अगर हमारे पास कोई बैकग्राउंड डिजाइन करने की परमिशन है, जैसे मान लीजिए आपकी कंपनी के अंदर कोई डिजाइनर नहीं है, अब आप कह रहे हो कि क्लाइंट को यार कल दिखाना है लेकिन उसको ऐसे ही दिखाना है पेज, तो क्या करेंगे? तो शेड आपको बनाना आना चाहिए with the help of code. तो ऐसे ही कोडिंग के लिए आपको फिर अपने ड्रॉवेबल में जाना है, ड्रॉवेबल पे जाके राइट क्लिक करना है, न्यू पर आना है, और न्यू पे आने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा ड्रॉवेबल रिसोर्स। इस ड्रॉवेबल रिसोर्स पे क्लिक करके एक कस्टम बैकग्राउंड डिजाइन खुद से जनरेट करना है। तो आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो, custom underscore background, custom background आ गया। अब यहाँ पे आ रहा है सिलेक्टर, तो इस सिलेक्टर को आप शेप में कन्वर्ट कर लो। शेप आ गया। कैसा शेप चाहिए, रेक्टेंगल शेप चाहिए। तो अब आप यहाँ पे देखोगे तो आपके पास एक प्रॉपर्टीज होती है शेप की, जिसमें रेक्टेंगल, लाइन, ओवल और रिंग, ये अलग-अलग तरीके के शेप्स आप यहाँ पे डिजाइन कर सकते हैं। अगर मैंने रेक्टेंगल किया तो ये रेक्टेंगल ही शेप यहाँ पर लेगा। अगर मैंने रेक्टेंगल ना लेके ओवल किया तो ये यहाँ पे शेप ओवल हो जाएगा। तो मैं दिखा दूँगा आफ्टर प्रोसेस कि ये कैसे चेंज होता है। तो अभी के लिए जो मुझे शेप चाहिए वो मुझे रेक्टेंगल चाहिए। अभी इस बॉक्स में देखो कोई कलर नहीं है, तो कलर फिलिंग आपको यहाँ पे करनी पड़ेगी। तो एक एक करके कलर फिलिंग करता हूँ। जैसे कॉर्नर है, स्ट्रोक है और सॉलिड है। तो मैंने यहाँ पे लिया स्ट्रोक, इसके अंदर कलर मैंने लिया at the rate black colour में ले लेता हूँ, ठीक है। और इसको मैं यहाँ पर क्लोज करता हूँ, और क्लोज करने के बाद विड्थ डाल देता हूँ टेन डीपी की। तो ये हमारा क्या बन गया, स्ट्रोक से हमें क्या मिला, बॉर्डर कलर। तो हम क्या बना सकते हैं, हम अपना खुद का एक बॉर्डर कलर यहाँ पे डिजाइन कर सकते हैं। इससे आपने क्या बनाया स्ट्रोक से, ठीक है। अब बॉर्डर कलर आ गया आपके पास। इसको अगर आपको लिखना है तो इसको पूरा सिलेक्ट करके शिफ्ट कंट्रोल और बैक स्लैश बटन को आप जैसे ही प्रेस करोगे ये ऑटोमेटिकली कमेंट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये हमारे पास आ गया। इसकी थिकनेस भी आप देखोगे तो बढ़ा सकते हैं। अगर आप इसकी ट्वेंटी थिकनेस कर दोगे तो यहाँ पे इसकी थिकनेस बढ़ जाएगी। अगर फोर्टी थिकनेस कर दोगे तो इसकी थिकनेस और इंक्रीज हो जाएगी।
ठीक है, तो जितनी भी थिकनेस आपको चाहिए वो आप यहाँ पे थिकनेस इंक्रीज कर सकते हैं। फिलहाल अभी तो हमको थिकनेस की रिक्वायरमेंट नहीं है, एंड में मैं ये पूरी थिकनेस हटा दूंगा। तो स्ट्रोक से हमने थिकनेस इसकी सेट कर ली, यानी कि बॉर्डर सेट कर लिया। बॉर्डर के बाद बैकग्राउंड कलर अगर हमको चाहिए तो हम यहाँ पे किसको ले सकते हैं, सॉलिड को ले सकते हैं। सॉलिड लिया, कलर लगाया, एट द रेट हमें क्या चाहिए, ब्लू कलर चाहिए। तो ये देखो आपके पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये इसमें आपने ब्लू कलर ऐड कर दिया। ठीक है, ब्लू कलर आ गया। अगर आप इसके कॉर्नर्स के साथ प्ले करना चाहते हैं, ठीक है, देखो आपके पास डिजाइन जो आ रहा है उसमें देखो कॉर्नर्स कैसे हैं, राउंड शेप में। अगर आप अपने कॉर्नर्स के साथ प्ले करना चाहते हैं तो कैसे काम करेंगे, तो यहाँ पे आपके पास आएगा कॉर्नर्स, और इस कॉर्नर्स को अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आएगा रेडियस, और इस रेडियस में आप कोई भी वैल्यू डाल दो, लाइक मैंने डाल दिया टेन डी पी, और टेन डी पी डालने के बाद थोड़ा सा देखो इसका रेडियस चेंज हो गया, कॉर्नर्स चेंज हो गया। ठीक है, और मैं देखता हूँ इसमें क्या प्रॉपर्टी है। हाँ, ये राइट रेडियस करना है या टेन करना है, जो भी आपको करना है, लेफ्ट राइट टॉप बॉटम में से अगर किसी को चूज करना है तो आप पर्टिकुलर कोई रेडियस और यहाँ पे ले सकते हैं। विड्थ देखते हैं, इसमें विड्थ का कोई ऑप्शन नहीं होगा, तो ये पर्टिकुलर अगर आपको रेडियस यूज करनी है तो आप यहाँ पे कॉर्नर्स में रेडियस वगैरह सेट कर सकते हैं। ठीक है, और ज़्यादा रेडियस बढ़ानी है आप हंड्रेड करके देख लीजिए, आपको रेडियस दिख जाएगी। ठीक है, तो ये जितना भी आप उसको मोल्ड करना चाहते हैं उतनी रेडियस के अकॉर्डिंग आप इसको यहाँ पे मोल्ड कर सकते हैं। अब जो आपने डिजाइन बनाया है, ठीक है, अब जो आपने डिजाइन बना लिया है इसको आप बाइंड कैसे करोगे अपने लेआउट के स्ट्रक्चर के साथ। तो लेआउट का स्ट्रक्चर जो आप देख रहे हो उसमें सबसे टॉप पे लीनियर लेआउट है, तो लीनियर लेआउट में आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, बैकग्राउंड डाल सकते हो। तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, background at the rate drawable custom background. ठीक है, तो ये पूरा लॉजिक जो आपने बनाया था इसमें यहाँ पे बाइंड कर दिया। अब आपका स्ट्रक्चर कैसा आ रहा है, लाइक दिस। ठीक है, कॉन्सेप्ट समझ में आया? जो आपने बनाया था उसको यहाँ पे आपने बाइंड कर दिया। किसी भी लेआउट पे आप कर सकते हो। ठीक है, इसको आप जब चाहो तब आप इसके लेआउट को इम्प्लीमेंट कर सकते हो, चेंज कर सकते हो, जो आपको करना है आप सब कुछ कर सकते हो। ठीक है, चलें नेक्स्ट स्टेप पे मूव करें।
यस। ठीक है, so this is a designing concept कि आपको इस तरीके की डिजाइनिंग करनी है जो बहुत ही घटिया लग रही है, लेकिन करनी है। अब इसको इम्प्लीमेंट तो करना मैंने सिखा दिया कि भाई ये आपको ऐसे बनाना पड़ेगा, कस्टम बनाना है, इसके अंदर आप स्ट्रोक के थ्रू आप बॉर्डर कलर सेट कर सकते हो, सॉलिड के थ्रू आप बैकग्राउंड कलर जो चाहिए वो लगा सकते हो, कॉर्नर के थ्रू आप यहाँ पर उसकी रेडियस के साथ प्ले कर सकते हो। तो जो प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंटेशन कॉन्सेप्ट है वो मैंने दिखाया, लेकिन अगर आप एक्चुअली देखो तो क्लाइंट की रिक्वायरमेंट तो थी नहीं। क्लाइंट की रिक्वायरमेंट है ये जिसके ऊपर आपको काम करना है, और आपने क्या बनाया है, कुछ इस तरीके का लाल रंग बिरंगा बना के दे दिया उसको। तो क्लाइंट कहेगा ये मेरी रिक्वायरमेंट नहीं थी, आप इसको चेंज करो। अब चेंज कैसे करोगे? तो इसकी चेंजिंग के लिए मैं इस पूरे कोड को यहाँ से लेके यहाँ तक बंद कर देता हूँ कि भैया मेरी क्लाइंट के हिसाब से ये नहीं चलेगा, कुछ और सोचना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन आता है जिसके अंदर हमारे पास आता है ग्रेडियंट। आप ग्रेडियंट को यूज कर सकते हैं। ग्रेडियंट के अंदर आपके पास तीन कलर होते हैं, स्टार्ट कलर, ठीक है, centre colour and the last one is end colour. इन तीन कलर के कॉम्बिनेशन से जो लुक्स उसका आ रहा था कुछ उसी तरीके का लुक आप अपने पास डिजाइन कर सकते हैं। तो देखिए आपके पास क्या कलर आ रहा है, इस पे राइट क्लिक करिए, इंस्पेक्ट करिए, और यहाँ पे आप देखेंगे तो शायद आपको कलर कॉम्बिनेशन भी दिख जाए। ये रहा, आ, नहीं ये नहीं है, नीचे। चलो ठीक है, तो इसने यहाँ पे कलर कोड तो आपको देखो नहीं दिया हुआ है। ठीक है, जब आपको यहाँ पे कलर कोड नहीं दिया जाएगा तो आपको अपना दिमाग पूरा यूज करना है। अगर आपको यहाँ पे बैकग्राउंड कलर दे दिया, जैसे जैसे ब्लू कलर है तो कौन सा ब्लू कलर है, आपको अगर यहाँ पे कुछ कोड्स वगैरह मिलते हैं तो आपके लिए ज़्यादा आसानी हो जाती है उस कोड को करना और उसको उसको इम्प्लीमेंट करना। जब नहीं दिया है तो आप अपने हिसाब से काम करो। तो आपको दिख रहा है ये हमारे पास ब्लू कलर आ रहा है, मतलब कुछ ब्लू कलर के पॉइंट ऑफ व्यू पे आप इसको चेक कर सकते हो। तो आप क्या करोगे, आप अपने पास कलर्स में जाओगे, यहाँ पे तीन कलर आप यहाँ पे डिजाइन करोगे। So you can design the three colours here. First is, यहाँ पे रख सकते हो colour start, S T A R T, ये हो जाएगा हमारे पास स्टार्टिंग कलर। स्टार्टिंग कलर कैसा आ रहा था, लुक लाइक अ ब्लू, तो हैश कोड 000 आप कर दो। और किस तरीके का आना चाहिए था वो कलर आप यहाँ से नीचे से भी देखोगे तो कुछ इसी तरह का कुछ कलर चाहिए था हमको वहां पर, जैसा इसने बोला हुआ है, है ना। ये कुछ इसी तरीके का कलर आ रहा है आपके पास, ये आपने ले लिया। सेंटर कलर थोड़ा सा इससे डाउन आपको जाना है, तो ये हमारे पास हो जाएगा mid colour, M I double D कर दिया, ठीक है। तो इससे थोड़ा सा आप डाउन की तरफ चले जाओ, ये कुछ, हम्म, कुछ इस तरीके का कलर आपको चाहिए। और लास्ट वाला क्या होगा, लास्ट वाला इन्हीं से रिलेटेड ही है, तो थर्ड कलर हमारे पास आ रहा है, तो उसको भी आपने लिया, ये हो जाएगा एंड कलर। तो एंड कलर को थोड़ा सा आप यहाँ पे डार्क की तरफ मूव करा सकते हो। अब ये तीन कलर जो आपने लिए, इसको आप अपने बैकग्राउंड में ले जाओगे। At the rate colour, start colour आ रहा है तो ये हो जाएगा स्टार्ट। फिर यहाँ पे आपके पास आएगा मिड एम आई डी मिडिल, और एंड में हमें चाहिए एंड कलर, तो ये एंड कलर आ जाएगा। तो देखो कुछ ये लेआउट आपका ऑलमोस्ट ऐसा ही दिख रहा है आपको, देखो डिफरेंस दिख रहा है, ये कलर और ये कलर ऑलमोस्ट आपके पास एक जैसा आ गया। लेकिन अभी और प्ले कर सकते हैं। कैसे प्ले करेंगे, इसमें एक होता है एंगल। एंगल को आप 45 डिग्री पे रखते हो तो देखो इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया। अगर आप इसके एंगल को 90 डिग्री पे रखते हो तो इसका कलर और चेंज हो जाएगा। अगर आप इसके कलर को, अब ये देखो ब्लू कलर नीचे आ गया और बैंगनी कलर थोड़ा सा ऊपर चला गया। 180 डिग्री पे रखते हो तो ये देखो ये इधर चला गया, ये इधर आ गया, ठीक है। 270 पे अगर आप इसको रखते हो तो ये देखो ऐसा आ गया। और फिर लास्ट हमारे पास आता है 360, तो आप 360 पे अगर रखते हो तो कुछ ऐसा आ जाएगा, ठीक है। तो जो भी आपको कलर प्ले करने हैं वो उस कलर को आप यहाँ पे इंप्लीमेंट कर सकते हो। अकॉर्डिंग टू द स्ट्रक्चर आप देखोगे तो कुछ कुछ मिलता जुलता कलर हम लोगों ने यहाँ पे डेवलप कर लिया है जैसा हमारे क्लाइंट की रिक्वायरमेंट थी, ठीक है। तो अब थोड़ा सा अगर आपको और प्ले करना है तो आई थिंक 45 पे हम शायद ज़्यादा बेहतर कर पाएंगे। नहीं 45 पे नहीं है, 90, लेट्स सी, 90 पे भी नहीं है, 180, हम्म, 270, हम्म, ठीक है, तो करीब करीब 270 के आसपास का कलर हमको चाहिए। और हमें देखना ये है कि ये जो ब्लू है ना वो इस साइड आना चाहिए। ठीक है, वो कैसे आएगा उस पर मेन फोकस है हम लोगों का। तो 45 पे हम करते हैं। हम्म, ये देखो ऐसा कुछ आ रहा है। तो कुछ कुछ ब्लू का कलर हमारे पास ऐसा आ जाएगा। 40 है, 90 है। तो इसको आप जितना ज्यादा प्ले करोगे, जितना ज्यादा आप इसमें रिसर्च करोगे, उतना आप यहाँ पे काम और बढ़ा सकते हो अपने लिए। या फिर अगर आपको लगता है कि कलर तो हमारे पास सही है, अगर हम अपने मेन कलर में जाके चेंज कर दें, यानी कि आप क्या कर दो, जो हमारे पास ये वाला कलर है इसको हम लास्ट कर दें और ये वाला कलर हम पहले कर दें, तो शायद हमारे कलर कॉम्बिनेशन में कुछ चेंजेस हो जाएँगे। अब आप बैकग्राउंड को चेक करो, हुआ कुछ चेंज? देखो आ गया ऑलमोस्ट वैसा ही जैसा हम चाह रहे थे। ब्लू यहाँ पे चाहिए था और ये कलर यहाँ चाहिए था। ठीक है, 270 करोगे तो ये 270 के हिसाब से और चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो जैसे भी आपको प्ले करना है, आपको मैंने डिग्री बता दी है, 45 डिग्री से आप स्टार्ट करो और जो भी आपको यहाँ पे रखना है वो डिग्री आप यहाँ पे रख के इसको चेंज कर सकते हो। ऑलमोस्ट आपके पास जैसा चाहिए होगा 180 पे ऑलमोस्ट एग्जैक्टली वैसा ही मिलेगा जैसे आपको रिक्वायरमेंट है। ठीक है, अब जो आपने कलर बनाया हुआ है, अब इसमें कॉर्नर्स भी चाहिए आपको, तो यहाँ पे देखो क्या कॉर्नर्स है हमारे पास? नहीं है, इसमें कॉर्नर्स नहीं है। ठीक है, ग्रेडियंट रेडियस है इसके। तो रेडियस को मान लो हम ले लेते हैं 10 डीपी करके देखते हैं कि क्या हमारे पास चेंज होगा। कुछ कुछ चेंज हुआ क्या? नहीं हुआ। नहीं, तो रेडियस का काम देखो यार यहाँ से नहीं हो पाएगा, इसके लिए हमको अलग से रेडियस वाला कॉन्सेप्ट जो हम लोगों ने ऊपर बनाया था ना कॉर्नर का, इसी को आप यहाँ से कॉपी करो अपने कोड को और यहाँ पे नीचे आप प्ले कर दो, तो आपके पास क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। 10 नहीं चाहिए, सॉरी 100 नहीं चाहिए हमको, 10 तक का चाहिए, थोड़ा सा मूवमेंट चाहिए। तो शेप्स के लिए आप लाइट मूवमेंट आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। अब इसी को यूज करके आपका जो फाइनल टच बन गया, जस्ट लाइक लुक लाइक कि हाँ ये हमारा फाइनल टच है। अब इसको आप अपने बैकग्राउंड पे, अपने लॉगिन के पेज पे देखोगे तो कुछ ऐसा आ जाएगा। ठीक है, तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आपके पास जो स्ट्रक्चर आ रहा है look like this one. Clear हो रहा है, कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है कि जो क्लाइंट की रिक्वायरमेंट होती है ना, उसकी रिक्वायरमेंट के बिहाफ पे हमको ये कलर कॉम्बिनेशन डिजाइन करने पड़ सकते हैं। एक काम को करने के एक से ज्यादा तरीके हैं इसके अंदर। अभी तो बैकग्राउंड कलर सेट हुआ है, अभी तो इसके ऊपर और भी चीजें प्ले करा सकते हैं हम लोग।
तो यानी कि हम एक और स्ट्रक्चर बना सकते हैं जिसका बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए, उसको भी डाल सकते हैं। तो आप अपने ही लॉजिक्स के अंदर अगर चेंज करना चाहो तो ये आपके पास बैकग्राउंड के लिए हो गया। और इसी तरीके से अगर आप एक और लीनियर लेआउट आप यहाँ पे डिजाइन कर लेते हो और उस लीनियर लेआउट के अंदर match parent, wrap content, orientation, vertical ये आप सेट कर दोगे और इसका बैकग्राउंड फिर आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, you can use a white. और जितना भी कोड आपने यहाँ पे किया हुआ है वो सब इतना पूरा कोड उठा के किसके अंदर डाल दोगे, अपने सेकंड वाले लीनियर लेआउट के अंदर। तो इसको कंट्रोल एक्स करके आप यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर सकते हो। और इसका जो स्ट्रक्चर है या आप बैकग्राउंड क्या चाहते हो, व्हाइट चाहते हो, so you can use a background white. So ये बैकग्राउंड व्हाइट हो जाएगा आपके पास। इसमें आपको थोड़ा सा अगर आपको, अ, मार्जिन या पैडिंग वगैरह यूज करना है so you can use a margin padding also. तो आप यहाँ पे ये मार्जिन पैडिंग भी ऐड कर सकते हो। थोड़ी सी मैं बढ़ा दे रहा हूँ क्योंकि हाइट और विड्थ इसमें थोड़ी अलग-अलग होगी, तो मैं आपको स्ट्रक्चर के हिसाब से थोड़ा सा और डीपली ले जाता हूँ। Got it? Look like almost centre पे लाना है तो आप क्या करोगे, ओरिएंटेशन, वन सेकेंड। अब आपको ग्रेविटी इसका सेंटर करना है, सो ग्रेविटी आप इसको सेंटर कर दोगे। So sorry, not gravity, it's layout gravity. नहीं आ रहा भाई सेंटर पे। हम्म, वो तो सही है यार।
हम्म, चलो मैं इसको देखता हूँ, ये सेंटर पे भी आ जाता है, मतलब पूरे पेरेंट को अगर आप सेंटर पे लाओगे तो वो भी हमारे पास ऑप्शंस है। आई थिंक मैंने सेंटर ऊपर तो नहीं कहीं यूज रखा है। नहीं, चलो लेट मी चेक, एक बार ऊपर लगा के देखते हैं। लेआउट ग्रेविटी सेंटर, क्योंकि ये इसका भी लेआउट बन रहा है ना। वो तो इसको ही सेंटर करेगा। हम्म, ठीक है। तो ये आप इस तरीके से उसको सेंटर पे भी ला सकते हो। अब ऑलमोस्ट देखो आपका पेज कुछ कुछ ऐसा ही हो गया, सेंटर पे भी आ गया, वाइट बैकग्राउंड भी हो गया और कलर भी बैकग्राउंड का चेंज हो गया। अब इसका स्ट्रक्चर समझो। जैसे मान लो हमारे घर में क्या होता है, फोटो फ्रेम होता है। ये हमारे पास फोटो फ्रेम है। अब इस फोटो फ्रेम के अंदर ही तो फोटो हम लोग यहाँ पे लगाते हैं। तो आपके पास लेआउट को देख के पता चलना चाहिए कि कितने लेआउट लगेंगे। इस वाले, ये हमारा फर्स्ट लीनियर लेआउट हो जाएगा। इस लीनियर लेआउट के अंदर इतना पार्ट अलग से है, तो पूरा कोड हमने करने के बाद इतने पार्ट को एक अलग से लीनियर लेआउट में डाल दिया। तो ये पेरेंट हो जाएगा और ये चाइल्ड हो जाएगा। ठीक है। तो आपको भी कुछ इसी तरीके से करना है। तो मैंने क्या किया, ये एक लीनियर लेआउट रखा है जो सुपर होगा, यानी कि जो पूरी बेस को मेंटेन करके चलेगा। और ये बीच वाला हो गया सेंटर वाला, जो अंदर की जो कोड्स लिखे हुए थे उसको एग्जैक्टली थोड़ा सा मेंटेन करने के लिए मैंने रखा है, ताकि वो सब चीजें मैनेज हो जाए। कलर, इसका कलर अलग था, इसका कलर अलग था। एक ये भी पर्पस है कि दो कलर अब आप एक साथ यूज नहीं कर सकते, इसलिए मैंने ऊपर वाले के लिए अलग से एक लीनियर लेआउट बनाया, इसमें अलग बैकग्राउंड कलर डाला और ऊपर वाले में अलग बैकग्राउंड कलर डाला। तो ये इस तरीके का आपका स्ट्रक्चर यहाँ पे डिजाइन होता है। तो सबसे ज्यादा कॉम्प्लिकेशंस कब आती हैं, जब हम अपने मोबाइल को, यहाँ पे देखो हमारे पास पोर्टेबल है और ये लैंडस्केप है। अब लैंडस्केप मोबाइल का मतलब क्या हो गया, ये हो गया टैबलेट के फॉर्मेट में। तो आपका स्ट्रक्चर कहीं निकल के भागा नहीं है, स्टेबल है। ये होती है एक्चुअल क्लाइंट्स की रिक्वायरमेंट की चाहे वो उसको पोर्ट्रेट मोड पे देखे डिजाइन को या लैंडस्केप मोड पे देखे, उसका स्ट्रक्चर नहीं हिल के जाना चाहिए। ऐसा नहीं है ये जो बटन है वो पता चला बटन जैसे ही लैंडस्केप से पोर्ट्रेट मोड पे हुआ या पोर्ट्रेट से लैंडस्केप मोड पे हुआ तो ये बटन नीचे खिसक के आ जाए। इसी स्ट्रक्चर के अंदर ही होना चाहिए। This is called a perfect layout. ये होती क्लाइंट की रिक्वायरमेंट्स। क्लियर?
समझ में आ गया? दोनों प्रोसेस समझ में आ गए कि लैंडस्केप में क्यों दिखाया और पोर्ट्रेट में क्यों? क्योंकि आप मोबाइल को दोनों स्ट्रक्चर में देख सकते हो। अगर आपने उसको टैबलेट के फॉर्मेट में कन्वर्ट किया तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपका स्ट्रक्चर पूरा वहाँ से हट के नीचे दिखाई दे, तो स्क्रीन के बाहर नहीं जाना चाहिए। परफेक्शन के साथ आपको यहाँ पे काम करना है।